रीवैल्यूएशन एसेट्स, चलिए इंश्योरेंस वाला तो हमें प्रैक्टिकल क्वेश्चन के साथ ही करना पड़ेगा, क्योंकि जब तक मैं प्रैक्टिकल नहीं बताऊंगा तब तक नहीं होगा। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हो गया, इसके बाद देखते हैं interest on loan की बात कर लेते हैं, ठीक है। Interest on loan, देखिए interest on loan की बात कर लेते हैं। पहले हम कुछ चीजें, ये ना हमारा हिडन एडजस्टमेंट का पार्ट होता है। हमने अभी तक क्या देखा था, अभी तक हमने देखा कि सर अगर कभी भी, अभी तक जो मैंने सिखाया यही सिखाया आपको कि कभी भी अगर आपको ट्रायल बैलेंस दे दे और ट्रायल बैलेंस के बाहर सपोज करो कुछ भी बातें लिखी हो, जैसे कि ये ट्रायल बैलेंस है आपका मान लेते हैं, और मैंने यही सिखाया कि ये ट्रायल बैलेंस है और ट्रायल बैलेंस के बाहर कुछ भी बातें लिखो, like depreciation, like bad debts, कुछ भी लिखा हो तो दैट्स कॉल, ये किसे क्या बोलते हैं, एडजस्टमेंट बोलते हैं, यही सिखाएं। लेकिन कुछ ऐसी चीजें हैं जो कि ट्रायल बैलेंस के बाहर इंफॉर्मेशन नहीं भी देगा फिर भी वो एडजस्टमेंट का पार्ट माना जाएगा। कैसे सर? जैसे कि लोन मैंने लिखा टेन परसेंट लोन और लोन लिख दिया मैंने क्रेडिट में पचास हजार, तो इसका मतलब लोन पचास हजार लिया लेकिन अब उसके ऊपर हमें दस परसेंट ब्याज देने हैं, तो ये एडजस्टमेंट ही बन गया एक तरीके से। आपको बाहर ना देके यहीं पे परसेंटेज दे दिया, और परसेंटेज के साथ साथ कई बार डेट भी दे देगा आपको। जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया कि लोन मैंने एक चार को लिया है, तब तो भैया पूरे साल का निकालो। ऐसा भी हो सकता है मैंने लोन लिया आपका तीस नौ को, तो भैया छह महीने का निकालो, ठीक है ना। तो डेट से हमें पता चलेगा हमें कितने टेन्योर का, कितने ड्यूरेशन का इंटरेस्ट कैलकुलेट करना है, और डेट नहीं दे रखा तो कितना निकालोगे, पूरे साल का निकालोगे, ठीक है। अब मुद्दे की बात है, इसके ऊपर अगर मैं इंटरेस्ट निकाल भी लूं तो आपको वेरी सिंपल पता है कि कितना होगा। अब पांच हजार का इंटरेस्ट निकलेगा, क्योंकि ये एडजस्टमेंट है तो एक प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में चला जाएगा, और क्योंकि अभी इसका पेमेंट नहीं किया है आपने तो इसे आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट यानी लोन में ऐड कर देंगे या फिर आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट के नाम से दिखा देंगे, समझे बात। लेकिन मुद्दे की बात यह है कि अगर आपको यहाँ पे सपोज करो पहले से ही interest on loan आपने पेड भी कर रखा है, फॉर एग्जाम्पल तीन हजार रुपए, तो इसका मतलब वेरी क्लियर कि भैया अगर आपने पहले से ही तीन हजार पेमेंट कर रखा है, टोटल तो पाँच हजार बन रहा था, एग्री करते हैं, लेकिन तीन तो पेमेंट हो चुकी है, तो अब जो एडजस्टमेंट बनने वाला है वो दो हजार का बनेगा, क्योंकि पाँच में से तीन तो पेमेंट हो गया, तो दो हजार चला जाएगा आपका, ऐड हो जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस में इंटरेस्ट के अंदर ही, किसके नाम से, एज अ आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट, और दूसरा चले जाएगा बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में, किस नाम से, आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट। ठीक है, अगर मान लो यहाँ पे दे रखा हो आपको पाँच हजार रुपए, तब तो एडजस्टमेंट ही नहीं बन पाएगा ये, क्योंकि पाँच हजार ब्याज बन रहा था और पाँच हजार की पेमेंट ही कर दी आपने, तो तब तो कुछ ना लेना ना देना, तो कोई एडजस्टमेंट नहीं होगा ऐसे सिचुएशन में। अगर इंटरेस्ट बन रहा हो छह हजार का, तब तो एक्स्ट्रा दे दिया भाई साहब, तो अब प्रीपेड हो जाएगा, तो एक माइनस हो जाएगा आपका और दूसरा बैलेंस शीट के एसेट्स में आ जाएगा। हालाँकि कभी ऐसा बनता नहीं है कि हम ब्याज एक्स्ट्रा दे रहे हैं, ठीक है ना। तो सबसे पहले लोन अगर हम किसी को देते हैं तो उसके ऊपर कैसे होता है उसी की हम बात कर रहे हैं यहाँ पे। तो एडजस्टमेंट पंद्रह, मतलब नंबर छोड़ दीजिएगा, interest on loan, अभी आप जब नोट करेंगे ना तो आप एडजस्टमेंट का नंबर मत डालिएगा, मैं नंबरिंग मैं करवा दूँगा। Interest on loan और हिडन एडजस्टमेंट का, हिडन एडजस्टमेंट क्यों बोला, क्योंकि ट्रायल बैलेंस के बाहर देखने को नहीं मिलेगा, लाइक, ठीक है। अगर ट्रायल बैलेंस में गिवन हो तो हमेशा प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में चला जाएगा। जैसे मैंने एक एग्जांपल भी यहाँ लिखा हुआ है, एग्जांपल में देखो ये मैंने एक ट्रायल बैलेंस बनाया है और इस ट्रायल बैलेंस के अंदर मैंने लिखा हुआ है एक लाख रुपए और यहाँ इंटरेस्ट लिखा हुआ है मैंने कितना, अ, दो हजार रुपए और रेट दस परसेंट है। कायदे से देखा जाए तो पूरे साल का दस हजार बनना चाहिए, लेकिन मैंने ब्रैकेट में डेट भी दिखाया तो छह महीने का निकलेगा, ठीक है, क्योंकि तीस नौ है तो अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी मार्च, तो छह महीने का पाँच हजार बनना चाहिए। तो पाँच हजार में से दो हजार तो ट्रायल बैलेंस में है, तो एडजस्टमेंट कितने की बनी, तीन की। तो अब देखिए जो दो हजार पहले से ट्रायल बैलेंस में है वो तो ट्रायल बैलेंस में दे रखा है, तो प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में चला जाएगा। लेकिन जो पार्ट कहाँ दे रखा है एडजस्टमेंट में, तो एडजस्टमेंट की दो एंट्री होती है ना एडजस्टमेंट की, तो एक चला जाएगा कहाँ, प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट, प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में कितना जाएगा, तीन हजार। दूसरा बैलेंस शीट के लाइबिलिटी साइड में कितने चले जाएँगे, तीन हजार, ठीक है। और इंटरेस्ट कैसे निकाला आपने, दस परसेंट निकाल दिया और छह महीने का था। मैंने अलग-अलग एग्जाम्पल लेके करा था यहाँ पे, छोड़िए आपको ये वाला पॉइंट अगर समझ ही आ गया तो इस वाले एग्जाम्पल को लिखने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक, कोई दिक्कत? ठीक है। अब ऐसा भी हो सकता है कि हमने यहाँ पे लोन लिया है और ये भी पॉसिबिलिटी है समहाउ कि हम किसी को लोन दे सकते हैं, है ना, कि मेरे पास कोई एम्प्लॉय काम करता है, उसने बोला मेरी बहन की शादी है, मुझे पाँच लाख रुपए चाहिए, मैंने लोन दे दिया, ये लो पाँच लाख रुपए और धीरे धीरे अपनी सैलरी में से कटवा लेना या दे देना पाँच साल बाद। क्योंकि जो ट्रस्टेड एम्प्लॉय होते हैं तो मालिक ये चाहता है कि यार इसकी मदद करनी मेरी जिम्मेदारी बनती है, और अगर ये चला गया फिर ट्रस्टेड एम्प्लॉय ढूंढना बहुत मुश्किल हो जाता है।
तो ऐसे सिचुएशन में हो सकता है कि आपने लोन क्या किया हो, दिया हुआ हो किसी को, तो उसका क्या होगा, जैसे कि इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट हो गया एक तरीके से, आपने किसी को दे दिया, या फिर इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट कह लो। तो इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट हमारे बिजनेस के लिए ये भी हिडन एडजस्टमेंट होगा, लाइक सेम, लेकिन ये बिजनेस के लिए इनकम माना जाएगा, क्योंकि जब मैंने लोन किसी को दिया है या मैंने कहीं पे मान लेते हैं डिबेंचर खरीद लिया या बैंक में एफडी करवा दिया, तो उससे हमें ब्याज मिलेगा, ठीक है। तो सेम कंडीशन है, देखिए जैसे मैंने टेन परसेंट एक लाख बोला, इंटरेस्ट दो हज़ार बोला, तो टेन परसेंट का मतलब दस हज़ार होना चाहिए। अगर दस हज़ार में से आपको दो हज़ार मिल गए तो एडजस्टमेंट कितने की बनी, आठ हज़ार की। तो अगर आपका इस पे गिवन होगा तो प्रॉफिट एंड लॉस के क्रेडिट साइड में कितना चले जाएगा, सबसे अगर ट्रायल बैलेंस में हो, कहाँ पे गिवन हो मैं लिख देता हूँ, अगर ट्रायल बैलेंस में गिवन हो तो प्रॉफिट एंड लॉस के क्रेडिट साइड कितने रुपए, दो हज़ार लिख देंगे, ठीक है। और जो एडजस्टमेंट में गिवन है तो एडजस्टमेंट के हिसाब से देखा जाए तो दो तो दे ही दिया हमने, तो एडजस्टमेंट के हिसाब से कितने बने यहाँ पे, आठ हजार। तो एक तो प्रॉफिट एंड लॉस के एडजस्टमेंट में दे रखा हो तो एक तो एज एक्रूड इंटरेस्ट ऐड हो जाएगा इनकम में, और कितने ऐड हो जाएंगे यहाँ पे, आठ हजार रुपए, ठीक है। और दूसरा बैलेंस शीट में एक्रूड इंटरेस्ट के नाम से चले जाएगा, दैट इज एट थाउजेंड। तो टोटल पी एंड एल में कितना जाएगा, दस ही गया ना, आठ हजार तो ऐड हो गया ना इसी के अंदर जाके, वो फाइनली देखोगे तो, क्योंकि ये भी कहाँ गया पी एंड एल के डेबिट में, और एडजस्टमेंट वाला भी कहाँ गया P, sorry P and L के क्रेडिट में, और एडजस्टमेंट वाला भी कहाँ गया पी एंड एल के, तो क्रेडिट में कितना चला गया टोटल, दस। और मैं यही तो कह रहा था कि आपका इंटरेस्ट कितना जाना चाहिए क्रेडिट में, दस हजार। समझ में आई बात आपको? लेकिन आपका एसेट्स कितना बना जो मिला नहीं है, तो मिला कितना नहीं है, दस में से दो तो मिल ही चुका है, तो आठ हजार, तो आठ हजार दैट्स वाई यहाँ चला जाएगा बैलेंस शीट के एसेट्स। समझे बात आप?